फिरसबात में पाने की समस्या को लेकर लोगों ने फिर लगाया जाम टूंडला नगरपाली का शेतर में पिछले 15 दिनों से पेजेल समस्या गंबीर रूप ले चुकी है जिसके चलते लोगों ने सड़कों पर उतर कर हंगामा किया और जाम लगा दिया गटना की सुचना पर पहुची पुलिस ने गुस्ताई जनता को आश्वाशन दिला कर जाम खुलवाया हातों में खाली बाल्टी व बरतन और नगरपाली का टूंडला के भारी आफ्रोश लिये ये लोग टूंडला की निहार कालोनी के हैं निहार कालोनी में पिछले 15 दिनों से नलकुप खराब होने से पानी की समस्या ने विक्राल रूप ले लिया है समस्या की शिकायत पर कोई सुनवाई न होने पर शेत्री लोगों का गुस्ता सात्रे आस्मान पर पहुच गया और स्टेशन रोड पर भीर्ड हातों में खाली बटन लेकर जाम लगा दिया जाम की सुचना मिलने पर पूलिस फॉर्थ भी पहुच गया और गुस्ताई भीर को समझाने में जुड़ गई बीशन गर्मी में पानी की समस्या से परेशान लोगों का एक गंटे की कड़ी मकसद के बाद गुस्ता शांस कराकर जाम खुलवा दिया ऐसे में सवाल यह उटता है कि पानी को लेकर प्रशाशन इतना सहज क्यों नहीं है प्रशाशन में डिल मिल रवये को लेकर फिरोजबाद की जनता पानी की समस्या को लेकर कई बार उग्र होकर जाम लगा चुकी है प्रशाशन का यही हाल रहा तो जनता पानी को लेकर खुन बहाने को मजबूर न हो जाए अगर कोई नहीं सुनता तो आप क्या करोगी अगर कोई नहीं सुनता तो आप क्या करोगी अगर पाल का गई थे पियों के पास उन्हों नहीं किसी को समस्यान नहीं तो आप पड़े पड़े तो शुकान में आप इस पोस्त पर है अगर पाल का के अंदर कुछ लोगों ने आप अंगामा किया है क्या पूरा मामना है प्रॉब्लम यह कि हमारे पास परसों सुचा मिली थी कि यार बस्ती की समर खराब है तो हमने तत्कार वहां पे कार लगा दिया वहां से वोटर निकल वाली है लोगों का कहना है कि चार करीब पंदर दिन से हमारे बस्ती के अंदर पानी की समस्याब होते है नगरपालका पर आम जाके सिकाथ करते हैं कोई सुनवाई नहीं होती इस पर आपका क्या कहना ही है हमारे पास सिकाथ परसो आ थी तुरूंती हमने यहां से मिष्टी बढ़े थे नगरपालका से तुरूंती वहां पर काम लगाया था था तैर पर लोगों के ना है नोने रोड जाम किया और लोगों कहना है जब तक अ नगरपाल का पानी नहीं मिलता है आम इस तड़िये दर रोड जाम करें रहेंगे और नगरपाल का पर गेराब करेंगे इस पर कहना है अब हम जो है अपने वेस्ट के काम लगवा दे रहे हैं और उनकी जो समस्या है उसका समाधार होने है